तो सबसे पहले आप लोग देखिए स्क्रीन पर कि पहला नंबर पॉइंट क्या बता रहा है कि कैंडिडेट डिटेल आपको यहाँ पे भरना है। पहला है आपका कि have you done for payment, मतलब आपने 2019 में जो JSSC की तरफ से वैकेंसी निकाला गया था उसमें पेमेंट कर दिए थे, अगर किए थे तो इसमें येस कीजिएगा, लेकिन हम न्यू स्टूडेंट्स के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पे नो ऑप्शन क्लिक कीजिएगा। दूसरा नंबर में आपका है कि JSSC CGL 2019 का रजिस्ट्रेशन नंबर, अगर आप यहाँ पे येस करते तो ही आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, लेकिन यहाँ पे देखिए ग्रीन हो गया क्योंकि हम नो किए इसीलिए, ठीक है। अगला है कि आर यू इंडियन सिटीजन, तो आपको करना क्या है, इसको येस क्लिक कर देना है, ठीक। उसके बाद क्या है कि are you local residence of Jharkhand, तो इस पर भी आपको क्या करना है, येस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ बता रहा है कि select your district of local residence, यानी आप किस जगह से आते हैं यहाँ पे आपको आ, डाल देना है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज आपका पूरा 24 जिला का आ जाएगा, आप लोग डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे धनबाद कर दिया, मान लीजिए किसी का धनबाद है धनबाद कर दिए। अगला है certificate number of your local residence of Jharkhand, यानी जो आप लोकल रेसिडेंस यानी स्थानीय निवासी है उसका सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। दू अगला ऑप्शन है कि local residence certificate issue authority, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या डालना है कि यहाँ पे आप कौन से जगह से आपका लोकल रेसिडेंस बना हुआ है, ठीक है। अगर आप डीसी लेवल पर बना हुआ है, एसडी लेवल पर बना हुआ है, सीओ लेवल पर, जहाँ से बना हुआ है आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। चलिए ये पॉइंट हो गया। अगला पॉइंट बात करेंगे, अगला पॉइंट है कि date of issue of your certificate of local residence, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि लोकल रेसिडेंस का सर्टिफिकेट का यहाँ पे डेट डाल देना है कि किस डेट पे ये निकाला गया था। इसके लिए यहाँ पे देखिए छोटा सा कैलेंडर लिखा हुआ है, इसी कैलेंडर पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएंगे, ठीक है। तो आपको इसको चूज कर लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपको क्या डालना है कि matriculation and intermediate form from affiliated school college institute within geographical area of Jharkhand state, मतलब जो JSSC के नए नियमावली बनी है कि झारखंड के ही किसी मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से 10वीं और 12वीं करना अनिवार्य है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैट्रिक और इंटर क्या आप झारखंड के किसी एरिया से किए हैं, किसी इंस्टीट्यूट से, तो आपको यहाँ पे कर देना है, अगर किए हैं तो येस, ठीक है। उसके बाद अगला है कि knowledge of local customs language and surroundings of Jharkhand states, ठीक है। यहाँ पे क्या आप यहाँ की भाषा, यहाँ की जो जैसे कि नियमावली बनाया गया है कि झारखंड के जन मतलब स्थानीय भाषा परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य है, उसी तरह से आपको यहाँ पे भी येस लगा देना है, ठीक है। अगर आप झारखंड के निवासी हैं तो आपको वो होगा ही। अगला है रिजर्वेशन कैटेगरी, क्या आप रिजर्वेशन कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, तो अगर हाँ तो आप मारिएगा, जो भी ऑप्शन रहेगा, नहीं आते हैं तो आपको फिर क्या करना है, अनरिजर्व कैटेगरी में डाल देना है, ठीक है। मान लीजिए ये B C A B C one है, तो यहाँ पे ए बी सी वन के लिए देखिए यहाँ पे क्या मांग रहा है, कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है। तो चलिए इसको अभी तक अनरिजर्व कर देते हैं, उसके बाद फिर बाद में भरा जाएगा।
अगला है do you belong to primitive tribe, क्या प्रिमिटिव ट्राइब के अंतर्गत आता है। देखिए ये सब अपने आप आपका जब अनरिजर्व करेंगे तो ये सब देखिए अपने आप ग्रीन स्क्रीन हो गया, इसमें आपको नहीं डालना है, ठीक है। चलिए अगला बढ़ते हैं, जो वहाँ पे डालिएगा वो उसको वहाँ पे अपने आप शो करेगा, बाकी लोगों को नहीं डालना जो रिजर्व कैटेगरी, सॉरी जो जनरल कैटेगरी के हैं। अगला ऑप्शन है are you are you a person with minimum forty percent disability, अगर आप डिसेबिलिटी है तो कीजिएगा, नहीं तो नो, तो यहाँ पे हम नो कर देते हैं। चलिए उसके बाद देखिए अपने आप ये सब ग्रीन हो गया, यहाँ पे आपको कुछ और भरना नहीं है क्योंकि नो है तो और कुछ क्या क्या भरना है। अगला भरना है आपको कि P W D certificate date of issue, यानी जो आपका पी डब्ल्यू डी वहाँ तो सॉरी ये तो हो गया ग्रीन। अगला देखिए are you an ex serviceman, अगर आप एक्स सर्विसमैन में है तो यहाँ पे एस कीजिएगा और बाकी यहाँ पे डालना है। इसी तरह से यहाँ पे भी ग्रीन हो गया, यानी आप एक सर्विसमैन नहीं है तो आपको नहीं डालना है। अगला बढ़ते हैं तो अगला लिखा हुआ है देखिए do you claim reservation under sports quota, अगर आप स्पोर्ट्स कोटा के अंदर अगर आपके पास सर्टिफिकेट वगैरह है तो फिर आप डालिएगा, तो नहीं है तो नहीं है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे नो कर देंगे। ये भी देखिए हो गया। आप यहाँ पे आप अपना नाम डालना है, ठीक है, और यहाँ पे आपका जेंडर डालना है, मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, अदर है तो अदर, ठीक है। उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है आपका जो कि आपके पास होना चाहिए। उसके बाद कंफर्म मोबाइल नंबर, दोबारा उसी नंबर को आपको डालना है, इसमें डालना है आपको। देखिए एक और बात आपको, जहाँ पे स्टार लगा हुआ है ये सब कंपलसरी है। जैसे देखिए यहाँ पे स्टार हर जगह में स्टार लगा रहेगा, अगर स्टार लगा रहेगा तो वो कंपलसरी है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देना, दोबारा से फिर से एक और ईमेल आईडी डाल देना है और लास्ट में आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे कैलेंडर रहेगा, कैलेंडर पर क्लिक कीजिएगा। देखिए यहाँ पे कैलेंडर पर क्लिक करते हैं तो इस तरह से कैलेंडर आ गया। कैलेंडर के हिसाब से आप अपना डेट ऑफ बर्थ भर लीजिएगा। ये रहा आपका पूरा फॉर्म का प्रोसेस। अब करना क्या है, कैप, कैप्चा कोड डाल देना है। जैसे आप यहाँ पे कैप्चा देख पा रहे होंगे, ये कैप्चा आपको यहीं पे डालना है, ठीक है। इसी जगह इसी कैप्चा को आपको यहाँ पे डालना है। जैसे डालिएगा उसके बाद एक बार और चेक कर लीजिएगा पूरा फॉर्म कि सही डाला हुआ है कि नहीं। उसके बाद आपको नीचे देखिएगा सबमिट एंड कंटिन्यू का बटन है, और जैसे ही आप सबमिट एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक कीजिएगा तो फिर आपके सामने एक स्क्रीन आएगी और इस स्क्रीन पर आपको इस तरह से पासवर्ड और एक मैसेज रहेगा जो कि लिखा रहेगा कि we have sent an email and SMS containing your login details, यानी आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको ईमेल के माध्यम से और एसएमएस के माध्यम से आपको मिल जाएगा और पासवर्ड यहाँ पे दिया रहेगा। इसी पासवर्ड के द्वारा फिर आपको क्लिक here for login फिर जाना है, आगे बढ़ना है, या फिर आप दोबारा से JSSC के ऑफिशियल वेबसाइट को जिस तरह से हम ओपन किया उस तरह से खोलिएगा, ओपन कीजिएगा और फिर इस तरह से फिर आप रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालकर उसको लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसके लिए ये फुल डिटेल्स है। बाकी और भी आपको अगर जानकारी चाहिए तो आप लोग मैसेज जरूर कीजिएगा।